नमस्कार दोस्तों आज का वीडियो बहुत ही special होने वाला है जैसा कि आप thumbnail में देख चुके हैं कि BSC के बाद क्या करें क्या कोई career option है बहुत से दोस्तों के ऐसे comments ऐसे message आते हैं कि सर हमें कोई बताईए कि BSC करने के बाद हम क्या करें क्या किस field में हमें जाना चाहिए क्या career option है क्या इसमें नोकरिया है क्या हम पैसा कासा पैसा कमा सकते हैं ताकि हमारी life सेटल होसके जी हाँ दोस्तों आज के इस वीडियो में हम BSC करने के बाद क्या career option है इसके बारे में हम पूरा विश्तार से जो भी यहाँ पर हैं वो चीजी हम करने वाले हैं दोस्तों मैं career option से सम सेर्फ और चैनल पर नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें क्योंकि बहुत important वीडियो है बारवी के बाद चातर को लगता है कि वो क्या करें BSC करें या फिर कोई government job की तियारी करें ताकि उसको और भी अच्छा कुछ scope मिल सके तो उसके मन में यह चीजे चलती रहती है तो वो चीजें आपके interest पर depend करती हैं कि आप BSC करें या कोई और competition की त्यारी करें लेकिन अगर आप BSC की त्यारी कर रहे हैं तो इससे समंदित मैं आपको best career option के बारे में आपको बताने वाला हूँ आज की इस वीडियो में 5 best career option और फिर कभी कोई videos और रहा हुआ तो उसमे में भी वें आपको कुछ career option लाने वाला हूँ तो दोस्तों वीडियो को सुरू करते हैं मज़ा आएगा इस वीडियो को देखने के बाद आपको और आपको बहुत अच्छी खासी जानकारी मिलने वाली है मज़ा आएगा बहुत जादा सुरू करते हैं आज की वीडियो सबसे पहला है आप सबसे पहला आप क्या कर सकते हैं कि आप MSC कर सकते हैं master of science MSC कर सकते हैं किसी भी subject से जो भी आपका interest है चाहें आप जिस भी subject से हैं math से करना चाहें physics से करना चाहें biology से करना चाहें आप किसी भी subject से MSC कर सकते हैं तो आपको सबसे पहला ये career option आपके लिए है MFC करें MFC करने के बाद या तो आप PhD कर सकते हैं बस आपको इन चीजों में मेहनत की जुरूरत होगी तो सबसे पहला करियर ओप्शन M.A.C कीजिए किसी भी सब्जेक्ट से कीजिए जो भी आपका इंट्रेस्ट है उस सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग आप M.A.C कर लीजिए शुरू करते करियर ओप्शन M.A.C कर लीजिए बहुत ही आपको इंट्रेस्ट होता है इन चीजों में शुरू से ही तो आप इन चीजों को कर सकते हैं जो भी मैं आपको करियर ओप्शन ता हूं इन पर आप जरूर ये वीडियो पूरा देखेगा आपको बहुत ही अच्छा लगेगा तो दूसरा आप L.L.B. कर लीजिए तर मैं तीसरे करियर ओप्शन के बारे में बात करूँ तो आप सिविल सर्विस की तियारी कर सकते हैं UPSC की तियारी जिसमें आप I.S. I.P.S. आई एफस बन सकते हैं तो तीसरा आपके लिए जो ओपरचुनिटी है तीसरा आपके लिए कोर लेगी लेकिन हाँ इतना जरूर है आप ये चीजें कर सकते हैं UPSC की प्रिपरेशन कीजिए आपको बहुत अच्छा जो मुकाम मिल सकता है और बहुत अच्छा कासा पैसा इज़त सहरत सब कुछ चीजें मिल सकते हैं तो तीसरा करियर ओप्शन आपके लिए है शिविल सर् है तो आप M.C.A कर सकते हैं Master of Computer Application ये क्या होता है सर ये एक साल का डिपलोमा होता है और इसके अंदर आप Software Engineer यानि जो Computer से डिलेटेड है टेक्निकल चीजें इसके बारे में आप ये कॉर्स कर सकते हैं इसमें आप Software Engineer बन सकते हैं कुछ Data Entry जैसे भी काम यहां पर हो सकते हैं तो आप जो तोथा Career Option है वो आप M.C.A कर लिजिए सबसे Important है सबसे Unique Career Option है इसमें भी आपको अच्छा कासा स्कोप मिलेगा अच्छा कासा पैसा भी यहां पर मिल सकता है अगर आपका वरक अच्छा होगा जितना अच्छा आपका वरक होगा उसी के According आपको पैसे भी मिलें हैं तो चोथा Career Option आप M.C.A कर सकते हैं कर लिजिए बहुत इंट्रेस्टिंग चीज़े हैं आपके लिए यह लास्ट Career Option की बात करूँ यानि आज के वीडियो के लास्ट के लेकिन यह वीडियो का सिलसला अभी थमेगा नहीं यह चलता जाएगा लेकिन आज के लास्ट Career Option के बारे में हम बात करने वाले हैं तो आप क्या कर सकते हैं गोर्मेंट जोब की त्यारी कर सकते हैं गोर्मेंट जोब में आप राजस्तान पुलिस पटवारी आप ग्राम सेवक ऐसी कुछ त्यारियां ऐसी कुछ प्रिप्रेशन कर सकते हैं यह भी आपके लिए बहुत अगर दोस्तों ये 500 करियर ओप्शन आपको अच्छे लगे हों बियसी के बाद हम क्या करें तो आप इस वीडियो को प्लीज तमाम दोस्तों के साथ सेर कर दें लाइक कर दें अगर चैनल पर नहीं हैं और सब्सक्राइब करें और बैल आइकन को प्रेस करें ताकि हम इसी तरह हैं कि एजुकेशन से समंदित वीडियो चाहें बियसी की क्लासे से समंदित हम वीडियो अप्लोड करते हैं और ऐसे करियर ओप्शन के बारे में भी हम आपके लिए वीडियो लाते रहते हैं ताकि आपको यह नया लगे कि बियसी के बाद हम बेरोजगा रहने वाले हैं तो आपके लिए मैं करियर उप्शन से समनित वीडियो लाया हूँ मैं मिलता हूं नेक्स वीडियो में तब तक के लिए धन्यवाद जैहिंद जैवाद